दोस्तों, जैसा कि मैंने प्रॉमिस किया था Infinia कार्ड के अनबॉक्सिंग वीडियो के टाइम कि मैं आप लोगों के साथ मेरा HDFC bank में account open करने से Infinia कार्ड पाने तक का जो सफ़र है वो उसका एक्सपीरियंस मैं आप लोगों के साथ share karunga. तो आज मैं इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि कैसे मैंने HDFC bank में account open करने के बाद regalia first credit card लिया और कैसे उसमें मुझे upgrade मिला और कैसे फाइनली मुझे Infinia कार्ड मिला। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का technofino चैनल पर। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, मैंने HDFC bank में account open किया है 2019 के जनवरी में और मेरा जो मेन टारगेट था HDFC bank में account open करने का वो है Infinia credit card. 2018 के दिसंबर में मैंने HDFC bank visit किया था account open करने के लिए, पर HDFC bank के एक एम्प्लॉय ने मेरे साथ मिसबिहेव किया और मुझे बोला कि आप यहाँ पर account open नहीं कर सकते। मुझे साफ साफ मना कर दिया। मैंने बोला कि मैं क्लासिक अकाउंट ओपन कर लूँगा, आप account open कर दीजिए। उन्होंने फिर भी मना कर दिया। तो मैंने वहाँ पर कुछ कंप्लेन वगैरह किया। ये एक अलग सा किस्सा है, मैं कभी दूसरे और वीडियो में मैं आप लोगों के साथ ये किस्सा share karunga. और फाइनली जनवरी 2019 में मुझे HDFC वो जो बैंक था, HDFC का जो ब्रांच था, वहाँ के ब्रांच मैनेजर ने मुझे कॉल करके मेरा account open करवा दिया। और जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले बताया कि ब्रांच मैनेजर ने मुझे कॉल करके मेरा account open करवा दिया था, तो मुझे 7 दिन के अंदर अंदर क्लासिक अकाउंट में upgrade मिल गया। Upgrade मिलने के बाद मैंने 2 महीना वेट किया क्योंकि मेरा कुछ काम था। तो अप्रैल में जाके फाइनली मैंने क्रेडिट कार्ड के लिए apply किया मेरे आरएम के थ्रू। अगर आपके पास क्लासिक अकाउंट होगा तो आपको पता ही होगा कि आप without income proof credit card के लिए apply कर सकते हो। तो मैंने मेरे आरएम से बात किया और मैंने HDFC Regalia first credit card के लिए apply किया। तब मेरे पास 2-3 क्रेडिट कार्ड ऑलरेडी थे। एक ICICI bank का क्रेडिट कार्ड था, एक SBI का क्रेडिट कार्ड था और मेरे पास 2 साल पहले का एक कार्ड लोन था। तो मेरा जो CIBIL Score था वो अच्छा था, 789 होगा कुछ मेरे ख्याल से तब मेरा CIBIL Score। तो वो अच्छा स्कोर है। अगर आपके पास 750 के ऊपर स्कोर है तो अच्छा स्कोर है। अगर आपके रिपोर्ट में कोई पेमेंट डिफ़ॉल्ट नहीं है तो वो अच्छा स्कोर ही माना जाएगा। मेरे पोर्टफोलियो में मतलब CIBIL में कोई भी पेमेंट डिफ़ॉल्ट नहीं था और मेरा स्कोर भी अच्छा था, तो मुझे रिगेलिया फर्स्ट में मुझे अप्रूवल मिल गया और मुझे लिमिट मिला 1 लाख रुपीस का। रिगेलिया फर्स्ट क्रेडिट कार्ड मिलने के बाद मेरा जो सारे स्पेंडिंग था वो मैंने मेरा रिगेलिया फर्स्ट क्रेडिट कार्ड में शिफ्ट कर दिया। मेरे पास ऑलरेडी अमेजोन पे, ICICI bank का क्रेडिट कार्ड था। अगर उसको यूज़ करके मैं स्पेंड करता तो मुझे ज़्यादा वैल्यू बैक मिलता, पर मैंने फिर भी HDFC bank के क्रेडिट कार्ड को यूज़ करके ही स्पेंड किया क्योंकि मेरा टारगेट था Infinia, तो मुझे उसमें स्पेंड करना ही था। तो मैंने उसमें स्पेंड करता गया। अगले 6 महीना तक मैंने ऐसा स्पेंड करता गया, पर मैंने कभी भी 30% यूटिलाइजेशन रेशियो को क्रॉस नहीं किया। तो मेरा जो स्पेंडिंग था तो लिमिट का 30% से नीचे ही होता था।
तो छः महीना बाद जब नवंबर के टाइम पर मुझे एक ऑफ़र आया, मैं time to time net banking से कार्ड अपग्रेड और कार्ड के लिमिट एनहेंसमेंट का offer time to time check करता रहता था। तो एक दिन मैंने देखा नवंबर में मुझे एक लिमिट एनहेंसमेंट का ऑफर आया है। तो मैंने खोल के देखा तो मुझे देखा कि थर्टीन थाउजेंड का एक लिमिट एनहेंसमेंट ऑफर। मैं बहुत ही डिसअपॉइंटेड हो गया कि इतने दिन तक मैं इतना स्पेंडिंग कर रहा हूँ मेरे कार्ड पर, पर फिर भी मुझे थर्टीन थाउजेंड का लिमिट एनहेंसमेंट ऑफर मिला है। तो बहुत ही वो बुरा लगा मुझे और फिर भी मैंने वो अपग्रेड करवा लिया, मतलब लिमिट एनहेंसमेंट का जो ऑफर था वो मैंने एक्सेप्ट कर लिया और मेरा जो पहले लिमिट था वन लाख का वो हो गया वन पॉइंट वन थ्री लाख। और उसके ठीक दस दिन के अंदर अंदर मुझे और एक ऑफर आता है, क्रेडिट कार्ड अपग्रेड और लिमिट एनहांसमेंट दोनों एक साथ। उसमें ऑफर था मेरा जो रिगेलिया फर्स्ट क्रेडिट कार्ड है उसको मैं रिगेलिया में अपग्रेड करवा सकता हूँ और मुझे लिमिट एनहांसमेंट ऑफर मिला था 6 लाख का। मतलब मेरे पास ऑलरेडी लिमिट था 1.13 लाख का और प्लस 6 लाख हो जाएगा, मतलब 7.13 लाख का लिमिट मुझे मिलेगा रिगेलिया फर्स्ट में अगर मैं अपग्रेड करता हूँ तो। तो मैंने तुरंत रिगेलिया में अपग्रेड किया और लिमिट भी मेरा बढ़ गया, टोटल लिमिट मेरा हो गया 7.13 लाख। यहाँ पर दोस्तों मैं एक बात कहना चाहूँगा, यह सिक्स लाख रुपीस का लिमिट का जंप ये मतलब नॉर्मली ऐसा नहीं होता है, बहुत रेयर केस है। मैं लकी था, मुझे ये सिक्स लाख रुपीस का जंप मुझे मिल गया, पर मैं भी इतना एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि मुझे दो तीन लाख का लिमिट का जंप तो मिलेगा ही, पर मुझे लकीली 7.13 लाख का लिमिट मिल गया और मुझे रिगेलिया कार्ड मिल गया नवंबर 2019 को। फिर मैंने मेरा जो जोनल हेड है, मतलब मेरे स्टेट का जो जो क्रेडिट कार्ड का हेड है, मैंने उनके साथ बात किया कि मुझे रिगेलिया से Infinia कार्ड में अपग्रेड चाहिए। तो उन्होंने बोला कि ऐसा पॉसिबल नहीं हो पाएगा अभी, अगर आप चाहो तो मैं आपके रिगेलिया कार्ड को डाइनर्स ब्लैक में अपग्रेड करके दे सकता हूँ, पर मैंने मना कर दिया क्योंकि मुझे रिगेलिया से Infinia का अपग्रेड ही चाहिए था। अगर मैं डाइनर्स में अपग्रेड करता तो फिर Infinia में अपग्रेड करना थोड़ा सा मुश्किल होता, क्योंकि वो डाइनर्स का कार्ड है, ये वीसा और मास्टर कार्ड वेरिएंट का कार्ड है, तो मैंने मना कर दिया। उसके बाद मुझे लगा कि मुझे मेरा अकाउंट का अपग्रेड करवाना चाहिए, तो मेरे पास ऑलरेडी क्लासिक था, मैंने प्रीफर्ड में अपग्रेड करवा लिया मेरे आरएम से बात करके। और फिर मेरा जो रिगेलिया कार्ड था उसको मैं यूज़ करता गया नॉर्मली पहले जैसा। 30% यूटिलाइजेशन रेशियो मैंने मेंटेन किया, पहले भी मैं मेंटेन करता था, बाद में भी मैंने मेंटेन किया। और मई 2020 में जाकर मुझे एक ऑफर मिला क्रेडिट कार्ड के लिमिट एनहेंसमेंट का, तो उसमें मुझे 1.5 लाख का लिमिट जंप मिला। तो मेरे पहले लिमिट था 7.13 लाख, अब वो जो लिमिट एनहेंसमेंट का ऑफर मुझे मिला उसके बाद मेरा लिमिट हो गया 8.63 लाख का। तो फाइनली मेरा लिमिट जो है वो 8 लाख के ऊपर चला गया। तो मुझे अभी लगा कि अब मेरे पास Infinia कार्ड पाने का एक चांस है। तो मैंने फिर से मेरा जो स्टेट के जो हेड था क्रेडिट कार्ड का, उनके साथ मैंने बात किया, तो उन्होंने बोला कि आप एक अपग्रेड फॉर्म फिलअप करके चेन्नई ऑफिस भेज दीजिए, अगर पॉसिबल होगा, अगर आप लकी होगे तो आपको Infinia में अपग्रेड मिल जाएगा। तो मैंने दो दिन के अंदर जो लिमिट एनहेंसमेंट का ऑफर था उसके दो दिन के अंदर अंदर मैंने फॉर्म फिलअप किया और चेन्नई ऑफिस में मैंने कुरियर कर दिया। मई 2020 में मैंने अपग्रेड फॉर्म को पोस्ट किया था और मुझे जुलाई 2020 में जाकर, मतलब लगभग डेढ़ महीना बाद मुझे एक कॉल आता है HDFC bank के क्रेडिट कार्ड डिपार्टमेंट से कि आपका जो अपग्रेड का रिक्वेस्ट था वो एक्सेप्टेड हो गया और आपको Infinia कार्ड में अपग्रेड मिल जाएगा, आपको फर्स्ट ईयर फ्री कार्ड मिलेगा और ये लाइफ टाइम फ्री नहीं हो सकता। उन्होंने मुझे पहले ही बता दिया क्योंकि मैं रिक्वेस्ट करने ही वाला था। तो मैंने बोला कि ठीक है, आप अपग्रेड करवा दो, मुझे फर्स्ट ईयर फ्री मिलेगा तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, आप अपग्रेड कर दो। तो ऐसे ही मुझे फाइनली HDFC bank की तरफ से Infinia कार्ड में अपग्रेड मिल गया विदाउट एनी इनकम डॉक्यूमेंट्स। तो अगर आपको ऐसे अपग्रेड चाहिए तो आपको भी कुछ चीज़ें ध्यान में रखना होगा, वो मैं आपको भी बताता हूँ। नंबर वन, HDFC bank के साथ अच्छा रिलेशनशिप वैल्यू आपको मेंटेन करना होगा। आप बैंक के साथ जितना अच्छा रिलेशनशिप वैल्यू मेंटेन करेंगे, आपके पास लिमिट एनहेंसमेंट और क्रेडिट कार्ड के अपग्रेड का ऑफर आने का चांसेस उतना ज़्यादा होगा। बहुत सारे लोग मुझे पूछते हैं कि आपने कितना मेंटेन किया था, आप कैसे आपके क्रेडिट कार्ड पर कितना आप स्पेंड करते थे, पर ये सारे चीज़ मैं ये ऐसे पब्लिकली नहीं बता सकता। तो ये सब चीज़ें आपको आपके लिए खुद समझना होगा और आपके अकाउंट के हिसाब से आपको आपके अकाउंट में बैलेंस मेंटेन करना होगा या फिर आपके बैंक के साथ आपको रिलेशनशिप वैल्यू मेंटेन करना होगा। और आप क्रेडिट कार्ड में कितना स्पेंड करेंगे वो टोटली आपके ऊपर डिपेंड करेगा। आपको बस 30% यूटिलाइजेशन जो रेशियो है वो मेंटेन करना है। नंबर टू, आपके CIBIL अच्छे होने चाहिए। 750 प्लस का स्कोर अच्छा होता है, पर आपके CIBIL जितना ज़्यादा होगा उतना ही आपके लिए अच्छा है और आपके CIBIL में कोई भी नॉन पेमेंट का कोई रिपोर्ट नहीं होना चाहिए। नंबर थ्री, आपके पास जो क्रेडिट कार्ड ऑलरेडी होगा उसको आपको रेगुलरली यूज करना होगा। ऐसा नहीं होना चाहिए कि एक महीना आपने एक लाख दो लाख स्पेंड कर दिया और नेक्स्ट मंथ आपने कोई भी उस कार्ड को यूज ही नहीं किया, ऐसा नहीं होना चाहिए। आपको रेगुलरली आपके कार्ड को यूज करना होगा और आपके कार्ड के जो जितना भी लिमिट होगा उसके 30% मैक्सिमम आपको यूज करना होगा। नंबर फोर, आपको आपके अकाउंट के वेरिएंट के हिसाब से आपके अकाउंट पर मेंटेन करना होगा। मतलब अगर आपका क्लासिक अकाउंट है तो आपको वन लाख रुपीस प्लस मेंटेन करना होगा उसमें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने प्रीफेयर्ड अकाउंट ओपन किया है और उसमें आप प्रीफेयर्ड का जितना मेंटेन करना होता है उतना आपने मेंटेन नहीं किया। इससे बेटर होगा कि आप क्लासिक ले लो और आप उसमें मेंटेन करो। तो आपके पास जो वेरिएंट का अकाउंट होगा आपको उसके हिसाब से मेंटेन करना होगा। और नंबर फाइव है लक। आपको थोड़ा सा लकी भी होना होगा। बहुत सारे लोगों को ऐसे मैं जानता हूं जिनके पास एट लाख के ऊपर लिमिट है, उन्होंने Infinia अपग्रेड के लिए रिक्वेस्ट भी किया था और उनका रिक्वेस्ट रिजेक्ट हो गया है। तो Infinia कार्ड एक इन्वाइट ओनली कार्ड है। ऐसा नहीं है कि आपके पास एट लाख के ऊपर लिमिट है तो आपको Infinia मिल जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं है।
आप Infinia कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हो अगर आपके पास 8 लाख के ऊपर लिमिट है तो, पर फाइनल जो डिसीजन होगा वो HDFC bank के तरफ से ही लिया जाएगा, तो आपको थोड़ा सा लकी भी इसमें होना होगा। तो दोस्तों बस ये था आज का वीडियो। मुझे आशा है कि आपको ये वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। नीचे कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि आपको ये वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके रखें क्योंकि ऐसा ही इंटरेस्टिंग और इन्फॉर्मेटिव वीडियो मैं आप लोगों के लिए लाता रहूंगा। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।